असोक राजपत के 84 महले में गंगा नदी के किनारे बने दर्भंगा हाउस संभोता इंडो सेरा सेनिक इस्थापते सैली में बनी पटना की पहली महत्वपूर्ण इमारत है पटना संग्राले और सुल्तान पहले स्थापते सैली के माध्यम से यह दिखलाने का प्रयास किया कि भले ही वे सासक है लेकिन भारत में ब्रिटीज भारतिय परिवेश का हिस्सा है 1870 के दसक में उन्होंने भारत में इंडो सेरा सेनिक इस्थापते सैली में प्रयोक सुरू किया इंडो सेरा सेनिक वास्तु सैली में उन्होंने भारतिय और इस्लामी वास्तु कला के साथ गोथिक पूरुरुधार और नियो क्लासिकल सैली को समाहित किया 1889 में अपनी ताजपोसी के बाद दर्भंगा के महराजा लचमिश्वर सिंग ने गंगा नदी के तड़ पर दर्भंगा हाउस का निर्मान करवाया इसके लिए उन्हें ने ब्रिटिस वास्तुविद मेजर चार्ल्स मैंड की मदद ली चार्ल्स मैंड ने हिंदुस्तान में रहते हुए कई महत्वपूर इमारतों को डिजाइन किया था पटना में उसने टेंपल स्कूल आफ मेडिसीन को डिजाइन किया था पटना में उसकी घनिष्ट था दर्भंगा राज के महराजा लचमिश्वर सिंग से हो गई उनके आगरा पर उसने दर्भंगा के आनन्द बाग पैलेस और पटना के दर्भंगा हाउस का डिजाइन तेयार किया ये दोनों इंडो सिरासानिक सैली के थे आनन्द बाग पैलेस को मैंट ने अपना सबसे महत्वपूर पोजेक्ट माना था ताकि कोई खबर छूट न पाए